नमस्ते छात्रों, YouTube channel IndiaOldDays में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में वृहत्तर भारत के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिए स्टूडेंट्स, इससे पहले वाले वीडियोज़ में हमने सिंधु घाटी सभ्यता के प्रमुख स्थल और उनके उत्खननकर्ता, उनकी वर्तमान स्थिति और नदी आदि के बारे में जानकारी प्राप्त की। इसी प्रकार से आपको और भी इतिहास विषय से संबंधित महत्वपूर्ण वीडियोज़ हमारे YouTube channel IndiaOldDays पे मिलेंगे। तो यदि आप लोगों ने हमारे YouTube channel IndiaOldDays को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, वीडियोज़ को लाइक और शेयर करें तथा बेल आइकन दबाएं ताकि नए नोटिफिकेशन आपको मिलें। ठीक है, तो देखिए इतिहास विषय का एक महत्वपूर्ण पार्ट वृहत्तर भारत भी है, जिसके बारे में एग्जाम में कई बार पूछ लेते हैं। तो पढ़ते हैं हम वृहत्तर भारत किसे कहते हैं। वृहत्तर भारत से तात्पर्य भारत से बाहर उस विस्तृत भूखंड से है जहां भारतीय संस्कृति का प्रचार प्रसार हुआ तथा जिसमें प्राचीन भारतीयों ने अपने उपनिवेशों की स्थापना की। पाश्चात्य विश्व के साथ भारत का संपर्क मुख्यतः व्यापार परक था, किंतु उत्तर पूर्व तथा दक्षिण पूर्व के देशों में न केवल भारतीय सभ्यता का पूर्ण प्रचार हुआ, अपितु उनमें से अनेक में प्राचीन भारतीयों ने अपने राज्य भी स्थापित कर लिए थे। इस प्रकार वृहत्तर भारत का जन्म हुआ। ठीक है, वृहत्तर भारत के देशों का विभाजन हम दो भागों में कर सकते हैं। वो कौन-कौन से हैं? मध्य एशिया, तिब्बत तथा चीन को रखा जाता है। प्रथम भाग है उसमें मध्य एशिया, तिब्बत और चीन, जबकि द्वितीय भाग के अंदर हिंद, चीन तथा पूर्व द्वीप समूहों की गणना की जा सकती है। हिंद चीन में कंबुज अर्थात Cambodia, Champa, Vietnam, Burma, Siam, Thailand तथा मलाया, मलेशिया आदि सम्मिलित हैं। इसी प्रकार पूर्वी द्वीप समूह के अंदर सुमात्रा, श्रीविजय, जावा, बोर्निया, बाली आदि की गणना की जाती है। भारत एवं मध्य एशिया के मध्य संबंध देखिएगा कैसे थे। चीन, भारत तथा ईरान के बीच स्थित प्रदेश को मध्य एशिया अथवा चीनी तुर्किस्तान कहा जाता है, जो पहले काशगर से लेकर चीन की सीमा तक फैला हुआ था। इसके अंतर्गत काशगर, शैलदेश, यारकंद, कोकुक, खोतान, खोतुम्न, शानशान, तुर्फान, भरुक, कुची, कूचा, करसहर, अग्निदेश आदि राज्यों की गणना की जाती है। चतुर्थ शताब्दी ईस्वी तक यह संपूर्ण क्षेत्र एक प्रकार से वृहत्तर भारत के रूप में परिणत हो गया था।
मध्य एशिया के उत्तर में कूची तथा दक्षिण में खोतान भारतीय संस्कृति के प्रमुख केंद्र थे, जहाँ से इसका व्यापक प्रचार प्रसार हुआ। मध्य एशिया के दक्षिणी राज्यों तथा भारत के उत्तरी पश्चिमी भाग के बीच व्यापारिक संपर्क होने के कारण वहाँ भारतीय उपनिवेशों की स्थापना हुई। शीघ्र ही व्यापार का स्थान धर्म प्रचार ने ग्रहण कर लिया। मौर्य शासक अशोक के धर्म प्रचार ने भारतीय संस्कृति को मध्य एशिया में फैला दिया। उत्तरी पश्चिमी सीमा से हिंदू कुश पार कर अनेक भारतीय बौद्ध प्रचारक मध्य एशिया में जा पहुँचे। गुप्त काल के प्रारंभ तक बौद्ध धर्म मध्य एशिया के सभी भागों में पूरी तरह प्रतिष्ठित हो गया था। बौद्ध धर्म के माध्यम से भारतीय लिपि तथा भाषा का मध्य एशिया में प्रवेश हुआ। ब्राह्मी लिपि को वहाँ के राज्यों ने अपनाया तथा कुलीन वर्ग के लोगों ने संस्कृत भाषा को ग्रहण किया। विभिन्न स्थानों से संस्कृत में लिखी हुई बौद्ध रचनाओं की प्रतिलिपियां भी प्राप्त होती हैं। फाहियान हमें बताता है कि वहाँ के निवासी भारतीय भाषा का अध्ययन करते थे। मध्य एशिया से प्राप्त भारतीय ग्रंथों में धम्मपद, उदानवर्ग, सारिपुत्र प्रकरण आदि विशेष रूप से उल्लेखनीय हैं। धर्म के साथ ही साथ भारतीय चिकित्सा एवं कला का भी मध्य एशिया में प्रचार प्रसार हुआ। भारतीय कला की गंधार शैली का प्रभाव यहाँ की मूर्तियों, स्तूपों आदि पर स्पष्टतः परिलक्षित होते हैं। विभिन्न स्थानों से भारतीय चिकित्सा संबंधी कई ग्रंथ भी प्राप्त किए गए हैं। अब अगला है भारत तथा तिब्बत के संबंध। पामीर के पठार से आच्छादित तिब्बत एक दुर्गम एवं हिमखंड हिममंडित पहाड़ी प्रदेश है। यह तीन बड़े क्षेत्रों में विभक्त है जिन्हें छोलखा कहा जाता है। महाभारत एवं कालिदास के रघुवंश महाकाव्य में तिब्बत का उल्लेख त्रिविष्टप नाम से मिलता है, लेकिन इसके साथ भारत का संपर्क वस्तुतः बौद्ध धर्म के माध्यम से ही हुआ। तिब्बत का प्राचीन इतिहास अंधकारपूर्ण है। सर्वप्रथम सातवीं शताब्दी में इसके विषय में संसार को कुछ ज्ञान हुआ। इस समय तिब्बत में सांग सनगम्पो नामक एक अत्यंत शक्तिशाली राजा हुआ, जिसने मध्य एशिया पर आक्रमण कर वहां अपना अधिकार स्थापित कर लिया। नेपाल पर भी उसका अधिकार था। उसने चीन तथा नेपाल की राजकुमारियों के साथ अपना विवाह किया। उसी के समय में तिब्बत में बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार हुआ। कहा जाता है कि ये राजकुमारियां अपने साथ बुद्ध की प्रतिमाएं लेकर गई थी। इससे गम्पो के मन में इस धर्म के प्रति आस्था उत्पन्न हुई और उसने थोनमी संभोट नामक विद्वान को अभिलेख, भाषा विज्ञान तथा व्याकरण के अध्ययन के लिए भारत भेजा।
अध्ययनोपरांत वापस लौटकर उसने तिब्बती भाषा के लिए एक वर्णमाला तथा व्याकरण का आविष्कार किया। थम्बोटी को तिब्बती साहित्य का जनक कहा जाता है। भारत तथा चीन। अत्यंत प्राचीन काल से ही भारतीयों को चीन के विषय में ज्ञान था। महाभारत तथा मनुस्मृति में चीनी का उल्लेख मिलता है। कौटिल्य अर्थशास्त्र में चीनी सिल्क का विवरण प्राप्त होता है। सामान्यतः ऐसा माना जाता है कि चीन देश का नामकरण वहाँ चिन वंश 121 ईसा पूर्व से 220 ईसा पूर्व तक की स्थापना के बाद हुआ। अतः भारत चीन संपर्क तृतीय शताब्दी के लगभग प्रारंभ हुआ। ईसा के बहुत पहले से ही भारत तथा चीन के बीच जल एवं थल दोनों ही मार्गों से व्यापारिक संबंध थे। प्रथम शताब्दी ईस्वी के एक चीनी ग्रंथ से पता चलता है कि चीन का हुआंग चे अर्थात कांची के साथ समुद्री मार्ग से व्यापार दूत मंडल चीन भेजने को कहा। इस विवरण से स्पष्ट होता है कि ईसा पूर्व की द्वितीय अथवा प्रथम शताब्दियों में भारत तथा चीन के बीच समुद्री मार्ग द्वारा विधिवत संपर्क स्थापित हो चुका था। मैसूर से दूसरी शताब्दी ईसा पूर्व का चीनी सिक्का मिलता है। इस प्रकार भारत और चीन के प्रारंभिक संबंध पूर्णतया व्यापार परक थे। चीनी सिल्क की भारत में बड़ी मांग थी। कालिदास ने भी चीनी रेशमी वस्त्र चीनासुंक, जिसे चीनासुंक कहा गया है, का उल्लेख किया है। परंतु शीघ्र ही व्यापार का स्थान धर्म प्रचार ने ग्रहण कर लिया तथा बौद्ध प्रचारकों के प्रयत्नों के फलस्वरूप भारतीय सभ्यता चीन में व्यापक रूप से फैल गई। अगला आता है दक्षिणी पूर्वी एशिया में भारतीय संस्कृति। दक्षिण पूर्वी एशिया में भारतीय उपनिवेशों की स्थापना के परिणाम स्वरूप वहाँ के शासन, समाज, भाषा, साहित्य, धर्म एवं कला आदि पर भारतीय तत्वों का प्रभाव पड़ा। अगला आता है भारत का पाश्चात्य विश्व के साथ व्यापारिक संबंध। व्यापार तथा वाणिज्य भारत के आर्थिक जीवन का प्रमुख तत्व रहा है। वस्तुतः ये वहाँ के निवासियों की समृद्धि का प्रधान कारण था। अत्यंत प्राचीन काल से ही यहाँ निवासियों ने व्यापार वाणिज्य के क्षेत्र में गहरी दिलचस्पी दिखाई। राज्य की ओर से भी व्यापारियों को पर्याप्त प्रोत्साहन एवं संरक्षण प्रदान किया गया। परिणाम स्वरूप यहाँ का आंतरिक एवं बाह्य दोनों ही व्यापार विकसित हुआ। जहाँ विश्व के अन्य देशों के साथ भारत का संबंध सांस्कृतिक एवं राजनीतिक था, वहाँ पश्चिमी विश्व के साथ यह प्रधानतः व्यापार परक था।
प्राचीन काल में भारत रोम संबंध कैसे थे देखिएगा, कई बार क्वेश्चन पूछ लेते हैं इसमें से। भारत तथा पाश्चात्य विश्व के बीच संपर्क के प्राचीनतम संदर्भ मिलते हैं, तथापि इस बात के स्पष्ट प्रमाण हैं कि भारत का पाश्चात्य जगत विशेषकर रोम के साथ घनिष्ठ व्यापारिक संबंध ईस्वी सन के प्रारंभ के लगभग आरंभ हुआ। पाम्पेई नगर की खुदाई में भारतीय शैली में निर्मित हाथीदांत की बनी यक्षिणी की एक मूर्ति मिली है, जिसका काल ईसा पूर्व दूसरी शताब्दी माना जाता है। उपलब्ध साहित्यिक एवं पुरातात्विक प्रमाणों से पता चलता है कि ऑगस्टस काल अर्थात ईसा पूर्व सत्ताईस से चौदह में उत्तर पश्चिम तथा भारतीय उपमहाद्वीप के प्रायद्वीपीय क्षेत्रों दोनों के साथ रोम का व्यापारिक संबंध विकसित हो गया था। यह आर्थिक गतिविधियां ईसा की प्रथम दो शताब्दियों तक तेज हो गई तथा आगामी सदियों में भी कुछ कम मात्रा में चलती रही, जबकि शक, पहलव, कुषाणों के अधीन उत्तर भारत का व्यापार स्थल मार्ग से होता था तथा वाणिज्य मुख्यतः परिवहन व्यापार जैसा था। भारत के दक्षिणी क्षेत्रों तथा रोम के बीच व्यापार सीमांत प्रकृति का था। इस व्यापार में रोमन प्रजा तथा भारतीय व्यापारियों दोनों ने गहरी अभिरुचि ली तथा उन्हें अपने शासकों से भी सहायता प्राप्त हुई, क्योंकि उन्हें भी इससे प्रभुत लाभ मिलता था। ठीक है, तो देखिएगा इनके बारे में हमने जो वृहत्तर भारत है उसके बारे में हमने संक्षिप्त तौर से आपको यहाँ पे बताया है। इन सब के बारे में हम अलग-अलग से भी आपको वीडियो दिखाएंगे, तो बने रहें यूट्यूब चैनल इंडिया।